नमस्कार, आप देख रहे हैं News State उत्तराखंड Uttar Pradesh और मैं हूं आपके साथ आशिमा त्यागी। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ और इस वक्त की बड़ी खबर, माफिया मुख्तार को Banda ले जाया जा रहा है। तो बता दें कि लखनऊ में Mukhtar Ansari की पेशी है। शत्रु संपत्ति मामले में Mukhtar Ansari की पेशी कड़ी सुरक्षा के बीच लखनऊ ले जाया जा रहा है। अब्बास अंसारी ने साजिश की आशंका जताई और कड़ी सुरक्षा के बीच आज लखनऊ पेशी के लिए ले जाया जा रहा है। माफिया मुख्तार को Banda जेल से लखनऊ ले जाया जा रहा है और इस बीच मुख्तार के बेटे अब्बास ने जिस तरह से आशंका जताई है अनहोनी की, उसको लेकर प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है। तो Mukhtar Ansari की पेशी आज शत्रु संपत्ति मामले को लेकर है। तमाम जो दलीलें हैं वो यहां पर तमाम पक्षों की तरफ से सुनी जाएंगी और माना जा रहा है कि आज क्या यहां पर राहत मिलती है या मुश्किलें और आगे बढ़ती हुई Mukhtar Ansari की। तो ये बड़ी जानकारी कड़ी सुरक्षा के बीच लखनऊ लाया जा रहा है। अब्बास अंसारी ने इस पूरे मामले में अनहोने की एक किसी साजिश की तरफ इशारा किया है और इसी को लेकर प्रशासन जो है वो पूरी तरह से अलर्ट पर है। कड़ी सुरक्षा के बीच आज Banda जेल से लखनऊ पहुंच रहा है हरी और ऐसे में Mukhtar Ansari की सुरक्षा को लेकर पुलिस पूरी तरह से मुस्तैद है। एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देख रहे हैं News State उत्तराखंड Uttar Pradesh पर, जब Banda जेल से लखनऊ के लिए रवाना हुआ ये काफिला प्रशासन का और कड़ी सुरक्षा के बीच आप देख सकते हैं कि किस तरह से आज Mukhtar Ansari को लखनऊ के लिए ले जाया जा रहा है। और इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख करेंगे अविनाश, हमारे संवाददाता लाइव जुड़ गए हैं। अविनाश, कड़ी सुरक्षा के बीच Banda जेल से लखनऊ के लिए रवाना, आज क्या होगा मुख्तार का, बड़ा सवाल।
बिल्कुल आशमा, देखिए कल देर रात एक एंबुलेंस पहुंची थी Banda जेल में और वहां पर Mukhtar Ansari का मेडिकल चेकअप कराया गया और उसके बाद Mukhtar Ansari को Banda से लखनऊ लाया जा रहा है। चूंकि देखा जाए तो डालीबाग में जिन दो टावर्स को ध्वस्त किया था एलडीए ने, उसी मामले में Mukhtar Ansari और Mukhtar Ansari के दोनों बेटे अब्बास अंसारी और उमर अंसारी के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था फर्जी दस्तावेजों का इस्तेमाल करने को लेकर, और उसी मामले में Mukhtar Ansari की आज सीजीएम कोर्ट में पेशी है। तो चूंकि थोड़ी देर पहले ही Mukhtar Ansari को Banda जेल से रवाना किया गया है। हालांकि देखा जाए तो Mukhtar Ansari के काफिले के साथ वज्र वाहन है और जो तमाम सुरक्षाकर्मी हैं उस काफिले में मौजूद हैं। हालांकि कल देर रात अब्बास अंसारी, जो कि Mukhtar Ansari के बड़े बेटे हैं और Mau सदर से विधायक हैं, उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली और उसमें उन्होंने आरोप लगाया कि अचानक से Mukhtar Ansari को क्यों लाया जा रहा है लखनऊ, इसमें साजिश की बू नजर आ रही है। तो ये आरोप जरूर लगाया गया है, लेकिन देखा जाए तो डालीबाग में जो पूरा मामला है आशिमा, चूंकि जब ये पूरा मामला प्रकाश में आया था तब एलडीए ने खुद वहां पर बुलडोजर चलाया और वहां जो दोनों टावर बनाए गए थे उन दोनों टावर्स को ध्वस्त कर दिया गया था। चूंकि उसमें ये बात सामने आई थी कि जिस जमीन पर दोनों टावर खड़े किए गए थे वो शत्रु संपत्ति थी, क्योंकि आज़ादी के बाद जो मालिकाना हक था जिस व्यक्ति के नाम वो व्यक्ति पाकिस्तान चला गया, जिसके बाद चूंकि शत्रु संपत्ति पर कहा जाता है कि आप कब्जा नहीं कर सकते, लेकिन शत्रु संपत्ति को भी फर्जी दस्तावेज तैयार किए गए थे और उन फर्जी दस्तावेजों के माध्यम से Mukhtar Ansari Mukhtar Ansari की दोनों बेटों के नाम से उस प्रॉपर्टी को किया गया था।
हम्म
लेकिन जब बाद में इस पूरे मामले की छानबीन हुई थी तो जो दोनों टावर खड़े किए गए थे उन दोनों टावर पर बुलडोजर चलाकर उसे ध्वस्त कर दिया गया था। तो उसी मामले में पेशी है आशमा, और माना जा रहा है कि कुछ देर बाद Mukhtar Ansari लखनऊ लाए जाएंगे और यहाँ पर उन्हें सीजीएम कोर्ट में इस पूरे मामले में पेश किया जाएगा।
हम्म कितने बजे ये पेशी होगी और जिस तरह से अब्बास अंसारी ने एक अनहोनी और साजिश की बात का यहां पर जिक्र किया है, इसको लेकर प्रशासन का क्या कुछ कहना है और ये साजिश किस और इशारा कर रही है अविनाश?
देखिए, जहां तक सवाल पेशी का है तो दोपहर के बाद का समय माना जा रहा है, क्योंकि थोड़ा वक्त लग सकता है, क्योंकि देखा जाए तो लखनऊ और Banda के बीच की दूरी काफ़ी अधिक है। तो ये माना जा रहा है कि दोपहर के बाद कभी भी Mukhtar Ansari को कोर्ट में पेश किया जा सकता है। जहां तक सवाल अब्बास अंसारी के आरोपों का है तो देखिए, ये आरोप जब Mukhtar Ansari को पंजाब के रोपड़ जेल से Banda जेल शिफ्ट किया जा रहा था तब भी ये आरोप लगाए गए थे। हालांकि तब देखा गया कि कड़ी सुरक्षा के बीच Mukhtar Ansari को पंजाब से Banda जेल शिफ्ट किया गया था और एक बार फिर से अब्बास अंसारी के द्वारा जो आरोप लगाए गए हैं, हालांकि देखिए, चूंकि एक ये प्रक्रिया होती है कि जब किसी कैदी को या किसी अपराधी को पेशी के लिए लाया जाता है तो उसके हिसाब से जो अपराधी का जो कह सकते हैं कि जो उसका पूरा एक ऑरा होता है, क्योंकि Mukhtar Ansari बड़े माफिया हैं पूर्वांचल में, इनकी कभी तूती बोला करती थी, तो उस लिहाज से जो सुरक्षा बल हैं, जो सुरक्षाकर्मी हैं, उनकी पर्याप्त तैनाती की गई है, जो सूचना हम लोगों को जानकारी दी गई है कि और उसी सुरक्षा घेरे में Mukhtar Ansari को वहां से लाया जा रहा है। हालांकि अब्बास अंसारी के आरोपों की बात करें तो आपको याद होगा कि जब पंजाब जेल से उनको लाया जा रहा था तब न सिर्फ अब्बास अंसारी बल्कि उनकी पत्नी, उनके भाई और जो उनके तमाम रिश्तेदार थे, जो उनके समर्थक थे, सबके द्वारा यही आरोप लगाए गए थे। लेकिन बिल्कुल सुरक्षित तब Mukhtar Ansari को पंजाब से Banda जेल में शिफ्ट किया गया था और एक बार फिर से आज Banda से उनको पेशी के लिए लाया जा रहा है।
हम्म
हालांकि आरोप लगाया जरूर लगाया गया है अब्बास अंसारी के द्वारा, लेकिन चूंकि देखा जाए जो जानकारी है उसके मुताबिक पर्याप्त सुरक्षा घेरे में।
बिल्कुल, ये ऐसा पहली बार नहीं कि इस तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं। अविनाश, आप हमारे साथ बने रहिए। इसी बीच एक और बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। मुख्तार की पेशी पर बेटे अब्बास को लगा डर। बेटे अब्बास अंसारी ने जताई अनहोनी की आशंका। Banda जेल से लखनऊ जा रहा है, ले जाया जा रहा है Mukhtar Ansari को। लखनऊ के एमपी एमएलए कोर्ट में आज पेशी होनी है। शत्रु संपत्ति का ये पूरा मामला है और लगातार हमारे संवाददाता अविनाश भी हमारे साथ जुड़े। अविनाश, आज की इस पेशी पर सबकी निगाहें इसलिए भी है कि यहां से मुश्किलें आसान होती है, राहत मिलती है अब यहां पर Mukhtar Ansari को। तो वही दूसरी तरफ जिस अनहोनी की बात कर रहे हैं, क्या इसके जरिए, क्योंकि इससे पहले भी इस तरह का डर जो है, जब भी कोई इस तरह का मूवमेंट होता है तो ऐसे में इस तरह का जिक्र यहाँ पर जो परि, परिवार की तरफ से किया जाता है Mukhtar Ansari की तरफ से, तो अब ऐसे में क्या इसके जरिए एक सिंपैथी ले, सिंपैथी जो है वो लेने की कोशिश होती है?
आ, बिल्कुल देखिए, एक माहौल बनाने की कोशिश होती है। हालांकि देखिए, अगर हम बैकग्राउंड में जाएं तो आ, ये जो आरोप लगाया जा रहा है Mukhtar Ansari के परिवार के द्वारा, आपको याद होगा जब आ, मुन्ना बजरंगी की हत्या हुई थी जेल के अंदर, तब ये आरोप लगाए गए थे। हालांकि दो कैदी, चूंकि वहीं पर जो दूसरा कैदी बंद था राठी, जिसने कि मुन्ना बजरंगी की हत्या की, हालांकि तब जेल में जो अधिकारी तैनात थे उनकी लापरवाही की बात भी सामने आई थी, कई अधिकारियों को सस्पेंड किया गया था और उस पूरे मामले की जाँच भी चल रही है। तो उसी मामले को आधार बनाकर, क्योंकि देखा जाए तो मुन्ना बजरंगी Mukhtar Ansari का शूटर हुआ करता था। मुख्तार ये बात सामने आई कि Mukhtar Ansari के गैंग का वो सक्रिय सदस्य था और जब विकास दुबे की का इनकाउंटर हुआ था तो उसको भी आधार बनाया गया। जब पंजाब से Banda जेल शिफ्ट किया जा रहा था Mukhtar Ansari को, तो परि, इनके परिवार के लोगों ने ये आशंका जाहिर की थी कि हो सकता है कि कुछ रास्ते में अनहोनी हो सकती है। लेकिन देखिए, ये एक कह सकते हैं कि कानूनी प्रक्रिया होती है कि जब किसी अपराधी को, किसी माफिया या किसी कैदी को, जो सजायाफ्ता कैदी है, उसको जब पेशी के लिए लाया जाता है तो पर्याप्त सुरक्षा बलों की तैनाती होती है। और जो मुझे जानकारी आशिमा, जब Mukhtar Ansari को Banda जेल से निकाला गया तब Mukhtar Ansari के काफिले के साथ एक वज्र वाहन और जो सुरक्षा बलों की संख्या थी वो पर्याप्त थी। और चूंकि हालांकि देखिए ऑफिशियली अभी ना तो जेल प्रशासन की तरफ से कुछ कहा गया है और ना ही यूपी पुलिस की, की तरफ से कुछ कहा गया है, लेकिन सोर्स हैं बता रहे हैं कि Mukhtar Ansari के काफिले के साथ सुरक्षा बलों की पर्याप्त तैनाती है।
हम्म
हालांकि देखिए वो चूंकि अब्बास अंसारी के अपने आरोप हैं जिस तरीके से उन्होंने आशंका जाहिर की है, लेकिन देखा जाए तो ये एक नॉर्मल कानूनी प्रक्रिया है और ऐसे मामलों में देखा जाता है कि जो सुरक्षा घेरा होता है वो बेहद मजबूत होता है।
जी हम्म और इसी प्रक्रिया को लेकर कहीं ना कहीं जो हलचल है वो।